चलिए अब खबर बजट 2023 से जुड़ी। इस बार के बजट में सरकार की तरफ से बड़े सुधार होने की संभावना कम है, ये कह रही है Goldman Sachs की ताजा रिपोर्ट। बजट में सरकार की तरफ से सब्सिडी के बोझ को घटाने को लेकर कुछ घोषणाएं जरूर हो सकती हैं, लेकिन चुनाव को ध्यान में रखते हुए सरकार का ज्यादा फोकस ग्रामीण और जन कल्याण की योजनाओं पर रह सकता है। बजट में सरकार ग्रामीण रोजगार और हाउसिंग के लिए खर्च को बढ़ा सकती है, ये भी इस रिपोर्ट में कहा गया है। सर, सब्सिडी घटाने की तैयारी किस तरह हो रही है? रिपोर्ट में कहा गया है कि सब्सिडी घट सकती है, अगर घटी तो इसकी क्या तैयारी है?
ये बजट दो बड़ी दुविधाओं के बीच में है और अगर यह माने कि तीन तरीके की बड़ी दुविधाओं के बीच में है। सरकार को हर हाल में राजकोषीय घाटे को जीडीपी के पाँच दशमलव नौ फीसदी तक तक सीमित रखना है, यानी पचास बेसिस पॉइंट की कमी लानी है और उसके बाद 2025 तक इसे 4.5 परसेंट और 5 परसेंट के आसपास लाना है। एक लक्ष्य ये है, क्योंकि पिछले दो सालों में सरकार ने पेंडेमिक के कारण, महामारी के कारण बड़ा खर्च किया है, इसलिए राजकोषीय घाटा बेहद हो रहा है। दूसरी तरफ दबाव यह है कि अर्थव्यवस्था स्लो डाउन के मोड में है, गहरे स्लो डाउन के मोड में है और वहाँ ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत है और तीसरी तरफ सरकार के सामने एक अगला चुनाव खड़ा हुआ है। ऐसी परिस्थिति में एजेंसियां यह मान रही हैं, सरकार शायद का कितना मानेगी कि नहीं, एजेंसियां जब जब किसी तरीके की संभावना जाहिर करती हैं तो इससे हम ये समझ पाते हैं कि दुनिया के निवेशक और, और, और विशेषज्ञ भारत के बजट में क्या उम्मीद कर रहे हैं, क्या किस बात की संभावना दिखाई दे रही है। और इस हिसाब से ऐसा लग रहा है कि सरकार इस साल के बजट में बड़े खर्च या बड़ी सब्सिडी की योजनाएं लागू नहीं करेगी, बल्कि सब्सिडी में कटौती करेगी, क्योंकि फिस्कल डेफिसिट का टा, का टारगेट सिक्स पॉइंट फोर परसेंट है, जिससे जिसे रोक जिस पर जिसे आगे ना जाने दिया जाए सबसे बड़ा लक्ष्य होगा, इसे रोकने की कोशिश होगी। दो तीन महत्वपूर्ण मद है जहां सब्सिडी में कटौती होगी। खाद्य सब्सिडी में हमने कटौती देख ली, शुरू हो गई, क्योंकि खाद्य सब्सिडी में मुफ्त अनाज की स्कीम का पूरा पुनर्गठन कर दिया गया, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना बंद कर दी गई, अब थोड़ा सा अनाज मिल रहा है लेकिन वो मुफ्त मिल रहा है और इस तरह से अगले साल के लिए सरकार ने फूड सब्सिडी के बिल में बचत की है। ऐसा माना जा रहा है कि सरकार उज्ज्वला योजना पर जो गैस सिलेंडर की सब्सिडी है उसे जारी रखेगी, बढ़ोतरी की गुंजाइश कम है। Goldman Sachs का मानना है कि अगले साल फर्टिलाइजर सब्सिडी में कमी आ सकती है, हालांकि इसका तर्क स्पष्ट नहीं है। फर्टिलाइजर सब्सिडी में कमी की उम्मीद इस आधार पर लगाई गई कि दुनिया में कच्चे तेल के जो कच्चे तेल की कीमतें और कच्चे माल की कीमतों में गिरावट आएगी और उसका फ़ायदा फर्टिलाइजर सब्सिडी को कम करने पर मिलेगा। मनरेगा एक महत्वपूर्ण बात है, है जिसे देखना होगा कि सरकार इस साल मनरेगा में बड़ा आवंटन करती है कि नहीं करती, लेकिन सब्सिडी पर कम करने का दबाव बजट से पहले सरकार पर दिख रहा है। ये हमने फूड सब्सिडी की या जो मुफ्त अनाज की योजना थी उसमें बदलाव के जरिए यह बात महसूस की है।
बजट से जुड़ी एक और खबर, देश में घटते एक्सपोर्ट को देखते हुए इस बार के बजट में इनवर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर में बड़े बदलाव की संभावना जताई जा रही है। अलग अलग सेक्टर्स के लिए इनवर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर में बदलाव हो सकता है, क्योंकि इस टैक्स व्यवस्था की वजह से भारत में तैयार सामान की लागत बढ़ जाती है, जिस वजह से विदेशी बाजार में वो महंगा हो जाता है, विदेशों में महंगा पहुंचता है। सरकार कई सेक्टर के लिए इनपुट टैक्स को घटा सकती है। सर, इस परिवर्तन का मतलब क्या है?
इसका सीधा मतलब यह है कि सरकार इस बार इंपोर्ट और महंगा करेगी और उसकी महंगाई आपके पास तक आएगी। इनवर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर को, इनवर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर का मतलब ऐसा होता है जिसमें कि तैयार उत्पाद के ऊपर शुल्क, इंपोर्ट ड्यूटी कम है और कच्चे माल पर ज़्यादा है, इसको इनवर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर कहते हैं। इस पूरी व्यवस्था के कारण 2014-15 से सरकार लगातार आयात शुल्क को बढ़ा रही है और इंपोर्टेड ड्यूटी जो, जो नॉन एफटीए एरियाज हैं जहां से सामान आयात होता है उनके लिए इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा रही है और उसके पीछे तर्क दिया जा रहा है कि घरेलू उद्योगों को संरक्षण के लिए और जो कस्टम ड्यूटीज़ का जो स्ट्रक्चर है उसको ठीक करने के लिए किया जा रहा है। जो नॉन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट वाले एरियाज हैं उनके लिए एवरेज टैरिफ 2014 में साढ़े तेरह परसेंट थे, जो 2020 में 15 परसेंट हो गए हैं और 2021 में अट्ठारह दशमलव तीन परसेंट हो गए हैं, डब्ल्यू टी ओ का नंबर बताता है। और भारत के हाल फिलहाल के 25 सालों में हमने इंपोर्ट ड्यूटी में इतनी तेज बढ़ोतरी पहली बार देखी, जब भारत ने अपने इंपोर्ट इतनी तेजी से महंगे किए कि तेरह से अट्ठारह दशमलव तीन फीसदी के आसपास की बढ़ोतरी हो चुकी है।
नहीं।
अब इस बजट में सरकार राजस्व की चिंता की दृष्टि से ज़्यादा रेवेन्यू लाने की उम्मीद भी है, क्योंकि भारत से निर्यात तो हो नहीं रहा है, आयात ही रिकॉर्ड लेवल पर बढ़ रहे हैं, तो आयात को पर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाकर थोड़ा रेवेन्यू लाया जा सकता है। और तर्क ये भी दिया जा सकता है कि आयात महंगा करने से घरेलू उद्योगों को उत्पादन के लिए प्रोत्साहन मिलेगा। इसका तर्क इसके पीछे यह है कि इसके जरिए आप कच्चे माल और तैयार माल पर जो इंपोर्ट ड्यूटी का ढांचा है उसमें बदलाव कर सकते हैं। हमें ध्यान रखना होगा कि मनी सेंट्रल में आपको बता चुके हैं कि सरकार ने ऐसे उत्पादों की एक सूची बना रखी है जिस सूची में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो भारत में बन सकते हैं पर उनका आयात होता है, उनके आयात पर भी इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाई जाएगी। तो इस बार अगर आप बजट में अपनी जेब में चुभने वाली किसी चीज, चीज की, की संभावना की तैयारी करना चाहते हैं तो इंपोर्ट ड्यूटी का स्टेटमेंट ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आयात शुल्क में बढ़ोतरी हो सकती है और इसका असर बहुत सारे कच्चे माल और उत्पादों की कीमत पर बाजार में नजर आ सकता है।